See you again.
हाय फ्रेंड्स, आज हम Plazzopant की कटिंग एंड stitching करेंगे step by step, बहुत ही आसान तरीके से। तो इसके लिए हमने ये सवा दो मीटर का फैब्रिक लिया है। ये ओपन वाली साइड हमने अपनी साइड रखी है। तो पहले हम ऊपर से टू इंच पर एक निशान लगा लेते हैं। चाहे तो हम बेल्ट को अलग भी कट करके लगा सकते हैं, लेकिन मैं इसी के साथ कट कर रही हूँ। और इन निशानों को मिलाते हुए हम फट्टी से सीधी लाइन खींच लेंगे। बेल्ट के लिए हम अलग भी कपड़ा जोड़ सकते हैं इसमें। अब हमें जितनी Plazzopant की लेंथ चाहिए, तो मुझे ये थर्टी एट चाहिए। थर्टी एट पर मैं निशान लगा लूँगी। जितनी आपको Plazzopant की लेंथ चाहिए उतने पर निशान लगाइए और उधर तक हम लाइन को सीधा खींच लेंगे। अब जितना हमने ऊपर की साइड से लिया था टू इंच बेल्ट के लिए, तो इतना ही हम नीचे मोहरी को मोड़ने के लिए टू इंच पर निशान लगाएंगे। इधर तक लाइन को सीधा खींच लेंगे। तो जो हमारा बीच वाला कपड़ा है, निशान के बीच वाला, वो हमारी Plazzopant की लेंथ रहेगी। अब हमें वेस्ट साइज निकालने के लिए जितना हमारा हिप साइज है उसे हमें फोर से डिवाइड करना है। जैसे फोर्टी है तो फोर से डिवाइड करेंगे टेन आएगा, तो उसमें हमें टू इंच प्लस कर देना है। तो इधर से मैं ट्वेल्व इंच पर लगा रही हूँ निशान, और इतना ही हम आसन के लिए लेंगे। जितना हमारा इधर से है ट्वेल्व इंच, उतना ही हम आसन के लिए लेंगे। तो ये ट्वेल्व इंच ये हो गया। फट्टी से लाइन खींच लेते हैं सीधी। अब इसमें हमें टू इंच लूजिंग देनी है। तो ये हमारा ट्वेल्व इंच हो गया और टू इंच एक्स्ट्रा लेंगे तो ये हो गया हमारा फोर्टीन इंच। पहले फट्टी से हम बना लेते हैं एक बॉक्स टाइप में, ताकि हमें दूसरी साइड से निशान लगाने में आसानी हो। तो ये हमारा हो गया ट्वेल्व इंच और प्लस टू फोर्टीन इंच। तो इसका हम हाफ लगाएंगे पहले। फोर्टीन का हाफ हुआ सेवन इंच। तो जिधर हमारी मोहरी है उधर भी हमें सेवन इंच पर एक निशान लगाना है और इन निशानों को आपस में मिला लेना है। ये हमारा Plazzopant का जो बीच वाला पार्ट है वो हो जाएगा। मोहरी के लिए निशान लगाने के लिए ये हमें बीच में लाइन खींचनी ज़रूरी है, ताकि हमें पता चले कि हमें मोहरी कहाँ से कहाँ तक रखनी है।
तो जो ये हमारी लाइन है, जो हमने खींची है मोहरी की साइड से तो जितनी हमें मोहरी रखनी है, जैसे मुझे सेवन इंच रखनी है तो थ्री पॉइंट फाइव इंच मैं इधर लगाऊँगी लाइन से और थ्री पॉइंट फाइव इंच इधर की साइड। तो ये हमारी सेवन इंच की मोहरी हो जाएगी। इधर हल्की सी गोलाई दे देंगे। अब एक चीज़ और ध्यान देनी है, जैसे हिप साइज़ फोर्टी है तो हमने टू इंच एक्स्ट्रा लिया इधर से। अगर हिप साइज़ फोर्टी से ज़्यादा है तो हमें इधर से टू पॉइंट फाइव इंच लेना है। तो हमने तो इधर से टू इंच लिया है। अगर ज़्यादा है तो मैं बात कर रही हूँ उसकी। अब सेफ़ फट्टी लेंगे और जो हमने निशान लगाया है मोहरी की साइड से और आसन की साइड, उधर तक हम सेफ़ फट्टी से मिला लेंगे निशानों को। अब हमें सेफ़ फट्टी उल्टी रखनी है और जो हमने दूसरी साइड निशान लगाए हैं, उधर तक भी सेफ़ फट्टी से हमें निशानों को मिला लेना है। इधर, अब हमें सेफ़ फट्टी हल्की सी गोलाई इधर और देनी है, हाफ़ इंच। तो इधर हमें सेफ़ फट्टी को ऊपर वाला पार्ट रखना है और हाफ़ इंच की हल्की सी गोलाई दे देनी है इस तरह से। तो ये हमारा फ्रंट पार्ट है। अब इसकी कटिंग कर लेते हैं हम। और जिधर हमारी बेल्ट है, मैं आपको नाप कर दिखाती हूँ। जिधर हमारी बेल्ट है, उधर हमें टू इंच एक्स्ट्रा लेना है कपड़े को फ्रंट पार्ट से। तो ये हमारा हो गया टू इंच एक्स्ट्रा। और इधर भी आसन वाली साइड है, उधर भी हमें टू इंच एक्स्ट्रा ही लेना है। निशान लगा लेंगे और इधर तक हम फट्टी से लाइन को सीधा खींच लेंगे। तो हमें इधर ही लेना है टू इंच।
और इधर जो हमारी मोहरी वाली साइड है, इधर हमें 1.5 इंच लेना है। इधर हमें टू इंच नहीं लेना है, इधर 1.5 इंच लेना है और सेफ़ फट्टी से इन निशानों को आपस में मिला लेना है। तो ऊपर वाली साइड हमने टू इंच ली है और बैक पार्ट जो हम कट करते हैं उसमें ही हम एक्स्ट्रा कपड़ा लेते हैं, क्योंकि जो हमने फ्रंट पार्ट कट किया है उसमें हमने एक्स्ट्रा कपड़ा नहीं लिया है सिलाई के लिए, तो ये हमें बैक पार्ट में ही लेना पड़ता है। तो निशानों को मिलाने के बाद में जो हमने नीचे वाली साइड है ये मोहरी की, उधर भी हम टू इंच एक्स्ट्रा जो हमने कपड़ा लिया है उस लाइन को भी सीधा खींच लेंगे। तो ये हमारा नीचे वाला निशान लगकर तैयार हो गया है। अब हमें इधर से कुछ नहीं करना है दूसरी वाली साइड से। अब जो ऊपर वाली साइड है, आसन वाली साइड, तो हमने इधर से लिया था टू इंच एक्स्ट्रा अगले वाले पार्ट से। तो पहले निशान लगा लेते हैं और फट्टी से इसे सीधा खींच लेते हैं। मैंने पहले भी बताया है, अगर हिप साइज़ फोर्टी से ज़्यादा है तो हमें इधर टू पॉइंट फाइव इंच लेना है। अब हमें तिरछा रखना है इसे जहाँ हमारा फ्रंट पार्ट है और जहाँ हमने टू इंच पर निशान लगाया है, इस तरह से हमें तिरछी लाइन खींचनी है, सीधी नहीं खींचनी है। इधर हल्की सी गोलाई दे देंगे आसन वाली साइड। और ये हो गया हमारा बैक पार्ट, निशान लगकर रेडी। दोनों इस पर भी आसन वाली साइड से सिलाई लगाएंगे। और सीलने के बाद में ये हमारा फ्रंट पार्ट है, इसको सील लिया हमने आसन वाली साइड से। इसके ऊपर रखेंगे अपने बैक वाला, जो हमारा Plazzopant का बैक वाला पार्ट है उसे रखेंगे। अब जो हमारी साइड है दोनों साइड उसे सी लेंगे, लेकिन पहले कपड़े को अच्छे से सेट कर लेंगे। और सिलाई हमें मोहरी की साइड से लगाते हुए आनी है। जो कम ज़्यादा कपड़ा रहेगा तो वो हमारा बेल्ट की तरफ निकल कर आ जाएगा।
तो कपड़े को अच्छे से सेट करने के बाद में इधर सिलाई लगानी है हमें, लेकिन मोहरी की साइड से लगानी है इधर तक। इसी तरह हमें दूसरी वाली साइड, तो ये बैक पार्ट है जिसकी एक्स्ट्रा कपड़ा हमें जिसका दिखाई दे रहा है, क्योंकि हमने एक्स्ट्रा लिया था इसे। इसी तरह से इधर वाली साइड भी सील कर तैयार कर लेते हैं। दोनों साइड हमने सिलाई लगा ली है, इधर भी और दूसरी वाली साइड भी। इसके बाद में जो हमारा बेल्ट वाला है पार्ट, उसे हम हाफ इंच कपड़ा अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे, फिर उसके बाद में जहाँ तक निशान है उधर तक फोल्ड करेंगे। इसके ऊपर हम प्रेस भी लगा सकते हैं ताकि हमें फोल्ड करने में आसानी हो। तो ये पिछले वाला पार्ट है, ये हमारा एक्स्ट्रा रहेगा ही क्योंकि हमने इसे टू इंच एक्स्ट्रा लिया था फ्रंट पार्ट से। तो पूरे पर सिलाई लगा लेंगे हम इस तरह से फोल्ड करने के बाद में। अगर प्रेस कर लें तो थोड़ा आसानी भी हो जाती है, मैं तो ऐसे ही कर लेती हूँ। इसी तरह से हम फोल्ड कर लेंगे। ये हमारा अलग ही दिखेगा, जो हमारा बैक पार्ट है उसका कपड़ा जो हमने एक्स्ट्रा लिया है वो हमारा सिलकर अलग ही दिखाई देगा। ये हम एक्स्ट्रा इसलिए लेते हैं ताकि बैठने उठने में दिक्कत नहीं हो, क्योंकि ऊपर वाला पार्ट होता है जो हमारा चढ़ता नहीं है पिछले वाला। उसके बाद में हमने मोहरी की साइड से जो हमने निशान लगाया है उधर तक भी हमें कपड़े को फोल्ड करना है। तो हाफ इंच कपड़ा फोल्ड करेंगे, फिर उसके बाद में निशान तक, और एक सिलाई लगा लेंगे इधर भी। इसी तरह से हम दोनों बाजुओं को तैयार कर लेंगे, मोहरी को इधर सिलाई लगा लेंगे और इस वाली पार्ट पर भी। तो इस तरह से हमने सील लिया और प्रेस भी कर लिया। सीलने के बाद में तो ये आपको दिखाई दे रहा है कि अगले वाले पार्ट से हमारा दो इंच एक्स्ट्रा है, बैक पार्ट है जो हमारा। इधर हमने ओपन रखा है लास्टिक डालने के लिए, तो हम पूरे में लास्टिक डालेंगे, हम बेल्ट नहीं लगाएंगे। इसके बाद हम मोहरी की साइड से सीलते हुए दूसरी वाली साइड तक सिलाई लगा देंगे, डबल डबल सिलाई हम लगा देंगे आसन वाली साइड भी। इधर से सीलते हुए कपड़े को अच्छे से सेट कर लेंगे। अब लास्टिक डाल देंगे इसमें, तो लास्टिक हमने जितना कमर होती है उससे हम थ्री इंच कम ले लेते हैं लास्टिक। तो ये हमारा Plazzopant बनकर तैयार है। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें।
Facing it all, fearless.